नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं SujeetKumar Incredible IAS Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। ये उनके लिए है जो लोग 65th BPSC का मेंस देने वाले हैं और उनके लिए भी है जो लोग 66th BPSC का प्रीलिम्स देने वाले हैं। इस वीडियो को शुरू से अंत तक आप देखिएगा, ये वीडियो बहुत कुछ आपको सिखा जाएगा, बशर्ते थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। वीडियो में कोशिश करूंगा ज्यादा से ज्यादा छोटा हो सके, लेकिन सारी कंटेंट इसमें आपको मिल सके। दोस्तों, एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं। मैं टेंथ फ्लोर पे खड़ा होके और वहां से मैं कूद जाऊं, कूद जाऊं और कहूं ये मेरा विश्वास है मैं नीचे बच जाऊंगा, तो आप मुझे जवाब दो, क्या मैं बच पाऊंगा? इसमें कोई साइंस, रॉकेट साइंस नहीं है, आसानी से बता दोगे कि हाँ सही बात है सुजीत सर, आप टेंथ फ्लोर पे खड़े रहोगे और ये कह के कूदोगे मुझे विश्वास है मुझे कुछ नहीं होगा, नीचे जाओगे तो फिर से ऊपर चले जाओगे, जाहिर सी बात है। लेकिन अगर मैं ये बात बोलूं कि मैं SDM बनूंगा तो ये संभव है, लेकिन टेंथ फ्लोर पे खड़ा होके ये कहना कि मैं कूद रही हूं और मैं बच जाऊंगी, ये सबसे बड़ी मूर्खता है। 21वीं सदी की इससे बड़ी मूर्खता और क्या हो सकती है। जाने अनजाने अब कहानी को थोड़ा सा मूव करता हूं, अब समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूं। बहुत सारे लड़के लड़कियां की कॉल आती है, मैं बहुत का तो अटेंड करता हूं और बहुतों का करता भी नहीं हूं। तो जो अटेंड करता हूं तो बहुत ऐसे लड़कियां, स्पेशली लड़कियां, लड़कों की, लेकिन लड़कियां स्पेशली, सुजीत भैया इस बार जो है ना 2 नंबर से मेरा रुक गया है, कोई सुजीत भैया 1 नंबर से रुक गया है, सुजीत भैया 3 नंबर से रुक गया है। मैं सोच रही हूं इस लॉकडाउन में मेंस की तैयारी कर लूं क्योंकि प्रीलिम्स तो हो ही जाएगा। क्यों जिंदगी के साथ मजाक करती हो? तू जिंदगी के साथ मजाक करती है या जिंदगी तेरे साथ मजाक करने वाली है? इसकी गारंटी है तेरे पास? कभी तू सोचती हो तुम कितना बड़ा रिस्क लेके अपनी जिंदगी को जीती हो, जब से पैदा लेती हो और जब तक इस दुनिया से जाती नहीं हो, हर बार हर वक्त तुम्हें रिस्क पे रखा जाता। कभी सोची हो अपनी जिंदगी को? अगर नहीं सोचती हो ना तो मुझे अपना बड़ा भाई मानती हो ना, तो मुझसे लो और सोचने की कोशिश करो। सारी अंदर में जो भ्रांतियां हैं, जो अंधविश्वास हैं, वो सारे के सारे बाहर निकल जाएंगे और फिर जो सच्चाई दिखेगी ना उससे तुम डर जाओगी। लेकिन गलती तुम्हारी नहीं है, क्योंकि तुम्हें ऐसे किसी ने सोचने के लिए सिखाया ही नहीं। यही प्रॉब्लम है कि हर बार अंधविश्वास के साथ में दामन थाम के चलती हो और फिर से यही कहती हो कि मैं तो कर ही जाऊंगी। अब तनिक सोचो, थोड़ी सी कहानी और अंदर ले जाके करता हूं। अगर इस बार तुम्हारा 2 नंबर से, चलो 2 नंबर छोड़ो, 1 नंबर से नहीं हुआ, तो क्या गारंटी है कि अगली बार भी प्रीलिम्स तुम्हारा हो ही जाएगा? हो सकता है ऐसा कि 11 नंबर से पीछे रह जाओ अगली बार, यह भी पॉसिबल है। है मैं डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, मैं हकीकत में आईना दिखा रहा हूं, अपनी शकल देखो।
और क्या गारंटी है कि अगली बार जो है 20 नंबर से फेल कर जाओ? और यह भी गारंटी है, उतना ही सच और उतना ही यथार्थ कि अगली बार पास भी कर जाओगी। दोनों बात सही है, लेकिन दोनों के लिए तुम कंफर्म 100% नहीं बोल सकते हो, क्योंकि यहां 50-50 का चांस है। और जब 50-50 का चांस है तो कोई भी गलत स्टेप मत लिया करो। और यही वजह होता है कि जब आगे चलोगी और जब अनसक्सेस हाथ लग जाएगा और जब पीछे देखोगी तो यही अतीत जो है तुम्हारी आंखों में आंसू ला देगा। इस आंसू को पोंछने वाला कोई भी नहीं होगा, ये तेरा सुजीत भी नहीं होगा, नहीं होगा। इसलिए थोड़ी सी समझदारी लो, थोड़ी सी। मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं, इस टाइम में मेंस की तैयारी मत करो, मत करो। 66 BPSC प्रीलिम्स की जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनकी बात कर रहा हूं, उनकी बात स्पेशली मत करो, पूरी ताकत लगा दो। और यहीं पे एक छोटी सी और बात जोड़ने की कोशिश करूंगा कि जो लोग 65th की मेंस देने वाली हो या देने वाले हो, दोनों की बात कर रहा हूं, तो दोनों प्लीज कम से कम जिंदगी का 3 घंटा, कम से कम, ज्यादा नहीं, अगर अढ़ाई दो भी हो जाए तो सफिशियंट है, लेकिन कम से कम 3 घंटा मेंस के लिए प्लीज दो। मैं हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, सर झुका के सजदा करता हूं, प्लीज 3 घंटा दो प्री के लिए। अगर आप मेंस लिखने वाले हो फिर भी, क्योंकि यहां भी गारंटी नहीं है होगा या नहीं होगा, और यही यथार्थ है। मैं तुम्हें डिमोटिवेट नहीं करता हूं, मैं तो तुम्हारे अंदर आग लगाता हूं, मैं तो तुम्हारे अंदर सुनामी पैदा करता हूं, मैं तो तुम्हें रात में सोई रहती हो फिर भी मैं तुम्हें जगा देता हूं, पढ़ने के लिए मजबूर कर देता हूं, तो फिर मैं डिमोटिवेट कैसे करूंगा? तनिक सोचो। अब अगर अगली बार तुम फेल करोगी तो तुम्हारे साथ क्या होगा, तमाशा देख लो। इस बार तुम्हें कौन फेल कर रहा पता है ना? तुम पढ़ी हो तो सबसे ज्यादा फेल वनडे एग्जाम वाले आ गए हैं, वो कट ऑफ को बढ़ा रहे हैं और तुम्हारा रिजल्ट बाहर निकल रहा है। यहां सबसे ज्यादा तुम्हारी चैलेंजिंग उन लोगों से है जिन लोगों को 50,000 रुपया मिलेगा, और बिहार के गरीब गरीब लोग, गरीब है, सबको 50,000 चाहिए, और 50,000 के लिए लोग रात दिन पागलों की तरह रट्टा मार रहे हैं, और वो कट ऑफ को बढ़ा देते हैं, तुम्हारा रिजल्ट फिर से बाहर निकल जाता है। यहां वो लोग भी आते हैं जो लोग अपनी औलाद को कहने वाले हैं, बेटा तेरा बाप भी देख Bpsc में भरा था, देख प्रीलिम्स निकाला है, लेकिन कुछ कंडीशन थी, मेंस नहीं दे पाया, अलग बात है, उसे तो कुछ ही नहीं पता था, वो तो बस बहती हुई गंगा में हाथ धोया और उसे याद था, रट्टा मारा और प्री प्रीलिम्स के जो कट ऑफ है उसको बढ़ा दिया और तुम्हारी रिजल्ट बाहर निकाल दिया। अभी तीन तीन दुश्मन है, लेकिन फिर भी तुम्हारी चांस है जाने की। लेकिन जैसे ही अगली बार सीसेट आ जाएगा तो तुम्हारे इस तीनों पे एक ही दुश्मन भारी पड़ेंगे, और वो होंगे यूपीएससी वाले स्टूडेंट, जिनका यूपीएससी में सिलेक्शन नहीं होगा, जो 4 साल 5 साल मुखर्जी नगर, राजेंद्र नगर, इलाहाबाद में तैयारी करेंगे और जब नहीं होगा तो वो घर में भी बैठ के तुमको तुमसे चैलेंज दे देंगे और वो निकाल के चले जाएंगे।
उस टाइम भी तुम्हारा रिजल्ट रुक जाएगा। अभी तो आसान भी है, उस टाइम तो बिल्कुल भी आसान नहीं है। फिर कहोगी सुजीत भैया मुझे मैथ्स या रीजनिंग पढ़ा दो, मैं तो खुद ही मैथ रीजनिंग में पैदल हूं, मैं तुम्हें कैसे पढ़ाऊंगा। फिर से जाके बीस हजार की कहीं ट्यूशन पकड़ना, दस हजार की कहीं ट्यूशन पढ़ना, सीसेट के लिए अलग, इंग्लिश के लिए अलग, रीजनिंग के लिए अलग। क्या सोचो, ऐसी हजारों छोटी छोटी बातें हैं जिसपे गौर करने की मैं हर बार हर वीडियो में कहता हूं तुम्हें चैलेंज है। अगर आज भी ना समझेगी ना तो जिंदगी भर अपने आप को कोसेगी। फिर ये सुजीत क्या कर सकता, कुछ भी नहीं करेगा। तुम बोलोगी और मैं कहूंगा हमारी दुआ, हमारा प्यार हमेशा तुम्हारे साथ है। ये कहने से क्या होगा? वक्त तो चला गया। जब मैंने बोल रहा था तब तो तुमने मेरी बात को मानी नहीं, अब अगर मान भी गई तो क्या होगा, वक्त तो चला गया। इसलिए हाथ जोड़ के वंदना है, प्रार्थना मैं करता हूं आप तमाम मेरे छोटे भाई बहन, प्लीज रुक जाओ, मत करो इसी गलती। मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा इस बार रिजल्ट हो 65th के मेंस में भी और 66 के प्रीलिम्स में भी। अब की बारी तेरी बारी है, इस बार दिखा दो दुनिया को तुम्हारे अंदर इतनी एनर्जी है, इतनी एनर्जी है, इतनी एनर्जी है कि तुम्हें खुद ही नहीं मालूम है। अफसोस यह है कि तुम दुनिया की सुनती हो। जिस दिन दुनिया की सुनना बंद और अपने दिल की धड़कन की आवाज सुनना शुरू कर दी, उसी दिन से तुम्हारी मिराकल शुरू हो जाएगी, उसी दिन से सक्सेस तुम्हारी शुरू हो जाएगी। उसी दिन के बाद तुम सक्सेस के पीछे नहीं, सक्सेस तुम्हारे पीछे भागेगी। और अगर अभी भी मेरी बात सुनने के बाद भी तुम लोगों की बात सुनोगी तो वहीं रह जाओगी जहां पिछले 25 साल से तुम रह रही हो। फिर से आगे आने वाला 25 साल भी वहीं रह जाएगा, वही गधे के साथ में तुम चली जाओगी जो जिंदगी भर दुल्हन बन के तो जाओगी लेकिन नौकरानी की तरह जिंदगी बीतेगी। सच्ची बोलता हूं, कड़वी है, दिल की बात है। तुम्हें इस पृथ्वी पे, इस हिंदुस्तान में जो मां बाप ने पैदा किया है ना, वो तुम्हें SDM बनने के लिए पैदा किया है। किसी की दुल्हन बनके उसकी फिर से नौकरानी बनने के लिए थोड़ी पैदा किया है। किसी बच्चे की बच्चे पैदा करने वाली मशीन थोड़ी पैदा किया है। बनो, जाओ किसी जिले में, दिखाओ अपना जलवा, तुम्हारे अंदर वो ताकत है। और ऐसा धमाका करूं कि हर दिन न्यूज़पेपर के फर्स्ट पेज पे सिर्फ तुम्हारा नाम हो, सिर्फ तुम्हारा नाम हो, चाहे कितनी भी चर्चा इस फिजाओं में क्यों ना हो, लेकिन तुम्हारा नाम सबसे पहले हो। और ये तुम्हारे अंदर है। हो सकता है तुम ये गलत मानो, हो सकता है दुनिया तुम्हें गलत कहे, लेकिन अगर मेरी नजरों से मानो तो सच बताता हूं, ये तुम्हारे अंदर काबिलियत है, बस एक बार कोशिश तो करो, कोशिश करो। इसलिए जाते जाते एक प्रार्थना जरूर, प्लीज रुक जाइए, बाकी आपकी इच्छा। दोस्तों, अगर आप मुझे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, आप मुझे प्यार करते हैं, आप मुझे बड़े भाई की तरह मानते हैं, तो प्लीज़ जैसे आपकी ज़िंदगी इस वीडियो को सुनने के बाद अंदर से एक सुनामी जैसी तूफान पैदा कर दे, हो सकता है अगर इस वीडियो को आप एक दो ग्रुप में शेयर कर दें तो उसकी भी ज़िंदगी में हो सकता है सुनामी आ जाए, तो आपके बदौलत वो भी कहीं ना कहीं किसी न किसी जिला में SDM बन जाएगा। वीडियो मेरा है, क्रेडिट आपका होगा, नाम आपका होगा, तो प्लीज़ थोड़ी सी मदद ज़रूर कीजिए उन लोगों के लिए शायद जो लोग हमसे नहीं जुड़ रहे हैं। Thank you, नमस्कार।